हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने तमिलनाडु में सुयमर्यादाई विवाह, जिसे हिंदी में आत्मसम्मान विवाह कहते हैं, इसे मंजूरी दे दी है। सर्वोच्च अदालत ने मद्रास हाई कोर्ट के एक फैसले को रद्द करते हुए यह आदेश दिया है। हाई कोर्ट ने कहा कि वकील अपने कार्यालयों में ऐसे विवाह नहीं करा सकते हैं, मगर उच्चतम न्यायालय ने अपने आदेश में कहा कि वकील अपने कार्यालय में ऐसे विवाह करा सकते हैं। जस्टिस एस रविंद्र भट्ट और जस्टिस अरविंद कुमार ने मद्रास हाई कोर्ट के फैसले को खारिज कर दिया। दो जजों की बेंच ने कहा कि वकील संशोधित हिंदू विवाह कानून के तहत व्यक्तिगत रूप से दंपत्ति को जानने के आधार पर ये कानून की धारा सात ए के तहत विवाह करा सकते हैं। कोर्ट ने कहा कि वकील पेशेवर क्षमता में काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन यह काम करा सकते हैं। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने मद्रास हाई कोर्ट के उस आदेश के खिलाफ इलावसरन नामक एक शख्स की अपील पर सुनवाई कर रही थी, जिसमें उसकी बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका खारिज कर दी गई थी। इलावसरन की तरफ से पेश वकील एथेनम वेलन ने दावा किया कि उन्होंने अपनी पत्नी के साथ सुयमर्यादाई विवाह किया था और उनकी पत्नी अभी अपने अभिभावकों की अवैध अभिरक्षा में है। चलिए अब इसका इतिहास जान लेते हैं। सुया मर्यादाई इयक्कम मीन्स आत्मसम्मान शायद द्रविड़ के आंदोलन, द्रविड़ आंदोलन के सबसे कट्टरपंथी और प्रगतिशील पहलुओं में से एक है। द्रविड़ आंदोलन का पता अक्सर 1916 में दक्षिण भारतीय लिबरल फेडरेशन की स्थापना से लगाया जाता है। तत्कालीन मद्रास प्रेसिडेंसी में ये लोग ब्राह्मण विरोधी थे। अगले वर्ष तक यह जस्टिस पार्टी बन गई। जस्टिस पार्टी का इतिहास बहुत लंबा है। इसके भीतर अलग अलग भाषाई पहचान और ब्रिटिशर्स की तरफ झुकाव होने के कारण इसे बाधाओं का सामना करना पड़ा, जो स्वतंत्रता की भावनाओं की कसौटी पर खरे नहीं उतरे। यह केवल एक तमिल संघ था और बाद में पेरियार और सुयमर्यादाई इयक्कम के साथ निकटता से जुड़ गया। इस बीच पेरियार, जो 1925 तक तमिलनाडु कांग्रेस कमेटी टीएनसीसी के का हिस्सा थे, यह महसूस करते हुए पद छोड़ दिया कि पार्टी के भीतर एक मजबूत ब्राह्मण पूर्वाग्रह था और गांधी जैसे नेता पीड़ित जातियों के लिए पर्याप्त काम नहीं कर रहे थे। 1940 के दशक के बीच पेरियार ने सुयमर्यादाई इयक्कम की शुरुआत की, जस्टिस पार्टी का नेतृत्व संभाला, ब्रिटिश वफादारों को बाहर कर दिया और विभाजन पैदा करने के बजाय अपने आंदोलन की मांगों को सामने लाया। जो लोग उनके साथ रहे वे द्रविड़ कड़गम फेडरेशन के बैनर के तले रहे। जस्टिस पार्टी के अवशेष अंततः खत्म हो गए। अलग द्रविड़ मातृभूमि का आह्वान, हिंदी विरोधी, ब्राह्मण विरोधी, ब्रिटिश विरोधी रुख तो आपको पता है। पेरियार एक मूर्ति भंजक थे जिनके लिए सभी संगठित धर्म एक समस्या थे, लेकिन उनके मन में हिंदू धर्म के प्रति विशेष नापसंदगी थी। उनके लिए संस्कृत निष्ठ ब्राह्मणवादी पकड़ ही जाति आधारित भेदभाव और पितृसत्ता का समर्थन थी। भारतीय सांस्कृतिक मंच से बात करते हुए चेन्नई में पेरियार विवाह ब्यूरो का प्रतिनिधित्व करने वाले ईसाई इम्बलम ने बताया, हम जो शादियां आयोजित करते हैं उनमें से 90% से अधिक अंतरजातीय होती है। बात केवल जाति और रूढ़िवाद को अस्वीकार करने की नहीं है, बल्कि इसे नष्ट करने की है। इसे इस सिद्धांत पर भी बनाया गया था कि महिलाओं का विशेष रूप से अपनी गरिमा को बनाए रखने में सक्षम होना चाहिए।
ईसाई इम्बलम जो तमिल जर्नल विदुतलाई लिबरेशन के लिए भी लिखते हैं, जिसे पेरियार ने शुरू किया था और जो अभी भी कार्यरत है, उन्होंने बताया कि शादी के लिए शपथ दिलाई जाती है जो कुछ इस तरह से है। जीवन की सभी खुशियां परेशानियों में हम दृढ़ मित्र साथी रूप में रहते हुए समान जिम्मेदारी और समान अधिकार अधिकार साझा करने की शपथ लेते हैं। हमारे भविष्य में मुझसे जो भी विशेष अधिकारों की अपेक्षा करने का आपको अधिकार है, मुझे भी आपसे वही अपेक्षा करने का समान अधिकार है। मतलब हम समान हैं और जो उम्मीद आप मुझसे करते हैं मैं भी आपसे कर सकता है सकती हूँ। शादी के लिए क्या शर्तें होती है? जोड़े की उम्र 21 साल होनी चाहिए और उन्हें नाम, उम्र और पते का प्रमाण देना होगा। उनके साथ चार गवाह भी होंगे। जब डीएमके ने उन्नीस सौ सड़सठ में पहली बार इस, पहली बार राज्य सरकार बनाई तो उन्होंने यह सुनिश्चित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई कि सुयमर्यादाई कल्याणम को कानूनी मान्यता मिले। उन्नीस सौ सड़सठ के तमिलनाडु अधिनियम की धारा 21, जो केवल तमिलनाडु राज्य पर लागू होती है, हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में संशोधन करने के लिए एक प्रोविजन है। हालांकि ऐसा लगता है तमिलनाडु सामाजिक न्याय और सुधार की दिशा में आगे बढ़ रहा है, लेकिन जाति और लिंग उत्पीड़न की निरंतर वास्तविकता गंभीर है। यह राज्य उन राज्यों में शुमार है जहां जातिगत अत्याचार के सबसे ज़्यादा मामले दर्ज किए जाते हैं। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की रिपोर्ट 16-17 के अनुसार 2015 के एनसीआरबी के आंकड़ों के आधार पर अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के खिलाफ अत्याचार निवारण उन्नीस सौ नवासी के तहत सत्रह सौ बयासी मामले दर्ज किए गए थे। मुझे यह जोड़ना होगा कि संख्या यूपी, बिहार, राजस्थान, आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश के बाद बहुत अधिक है। उसी वर्ष तमिलनाडु में गैर अनुसूचित जातियों द्वारा अनुसूचित जाति पर दंगों की घटनाओं के मामले में शीर्ष 10 राज्यों की सूची में शामिल हो गया था। ऐसे एक सौ पिचासी मामलों के साथ शीर्ष तीन में आ गया। इंडिया स्पेंड के एक विश्लेषण के अनुसार तमिलनाडु में वर्ष 2006 से 16 के बीच सजा की दर निराशाजनक रूप से कम है, 10% से भी कम। यह सब सवाल पैदा करता है, यदि ये आधिकारिक आंकड़े हैं तो जातिवादी हिंसा के अनौपचारिक मामले, घटनाएं क्या है और उनमें कितने अंतर्राज्यीय विवाह के कारण है। नवंबर 2018 में होसूर से 13 किलोमीटर दूर सुलाकोंडापल्ली में एक 25 वर्षीय दलित व्यक्ति का शव नीली टी शर्ट में मिला, जिस पर जय भीम लिखा हुआ था, जिस पर हमला किया गया था और उसे पहचाना नहीं जा सका। अगले दिन उसकी पत्नी का शरीर तीन महीने के भ्रूण को निकालने के लिए चीर दिया गया था। उसका कटा हुआ सिर भी बरामद किया गया था। उस लेडी का नाम था स्वाति। स्वाति शक्तिशाली वेनियार जाति से थी और उसी के परिवार ने क्रूरता से उसकी हत्या कर दी। वेनियार समुदाय, जो एक और नियमित रूप से दलितों का शिकार करता है, राज्य में काफी राजनीतिक प्रभाव रखता है। द हिंदू की रिपोर्ट है कि 2016 में राज्य सरकार में 19 परसेंट विधायक वेनियार थे। राज्य की राजनीति में बहुत ही सफल भूमिका निभा रही है और इसके आधार पर अपनी निष्ठाएं चुन रहे हैं। यह वास्तव में पेरियारवादी और शेष द्रविड़ आंदोलन की सबसे महत्वपूर्ण आलोचनाओं में से एक रही है कि इसने कई मायनों में राज्य के सबसे हाशिए पर रहने वाले समुदायों को बुरी तरह विफल कर दिया है। पिछले साल दिसंबर में जाति विरोधी कार्यकर्ता कौशल्या की शादी प्रतिरोध के एक अत्यंत आवश्यक कार्य के रूप में हुई। कौशल्या की कहानी ऑनर किलिंग के कई घृणित मामलों में से एक है। कट्टरता, क्रूरता और हत्या के लिए यह व्यंजना चौंकाने वाली बनी हुई है। उसका पहला पति भी एक दलित था। उसके परिवार के ही पुरुषों ने, जो कि थेवर जाति से है, उसका विवाह कर दिया था। 2016 में कोयम्बटूर जिले के उडम लाइपेट बाजार में उसकी हत्या कर दी। 2017 में उसके माता-पिता और अन्य लोगों को कोयम्बटूर सेंट्रल जेल में बंद कर दिया गया था। दिसंबर 2018 में उन्होंने कोयम्बटूर में थानथाई पेरियार द्रविड़ कड़गम कार्यालय में पराई ड्रम कलाकार और बैंड सदस्य वी शक्ति के साथ युवा मर्यादाई कल्याणम किया। पराई ड्रम को हमेशा से ही जाति के हिंदुओं द्वारा अशुद्ध और अपशकुन का प्रतीक माना जाता था, क्योंकि इसे पारंपरिक रूप से अंतिम संस्कार के समय दलितों द्वारा बजाया जाता था, लेकिन अब यह अपने आप में दलित प्रतिरोध का प्रतीक बन गया है। चूंकि सुयमरियादाई कल्याणम को हिंदू विवाह अधिनियम में संशोधन के रूप में वैध माना गया था, इसलिए उसे इसी के तहत पंजीकृत किया जाना है। पेरियार मैरिज ब्यूरो, जो कि डी के पदाधिकारियों द्वारा चलाया जाता है, शादियों का आयोजन करता है और जोड़े को एक हस्ताक्षरित प्रमाण पत्र देता है, जिसका उपयोग उनकी शादी को पंजीकृत करने के लिए किया जा सकता है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। आज की जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको कैसी लगी, प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा।